जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि वट पूर्णिमा व्रत के दिन बरगद के पेड़ की परिक्रमा करने के क्या फ़ायदे हैं। हिंदू धर्म में हर महीने ढेरों त्यौहार आते हैं। कुछ बहुत बड़े होते हैं तो कुछ छोटे होने के बावजूद बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। पूर्णिमा का पर्व भी ऐसा ही होता है। हर माह में एक पूर्णिमा आती है। हर पूर्णिमा का महत्व भी अलग होता है। आज हम जिस पूर्णिमा की बात कर रहे हैं वह है वट पूर्णिमा। वट पूर्णिमा का पर्व महिलाओं के लिए विशेष महत्व रखता है। खास तौर पर इस पर्व को महाराष्ट्र में धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन बरगद के पेड़ की परिक्रमा की जाती है। इस वर्ष आपको बता दें कि वट पूर्णिमा 14 जून को पड़ रही है। इस अवसर पर हम आज इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि बरगद के पेड़ की परिक्रमा करने से आपको क्या लाभ हो सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। दोस्तों, बरगद के पेड़ में ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों देवताओं का वास होता है। इस पेड़ की यदि आप परिक्रमा करती हैं तो आपको एक साथ तीनों देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त हो जाता है। हिंदू शास्त्रों में इस बात का वर्णन मिलता है कि महिलाओं को बरगद के पेड़ की परिक्रमा करने पर अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। का पेड़ हमें ऑक्सीजन देता है। अगर आप नियमित इसकी परिक्रमा करती हैं तो इससे आपका जीवन भी बढ़ता है। बरगद के पेड़ की कम से कम सात परिक्रमा अवश्य करना चाहिए, ऐसा शास्त्रों में नियम बताया गया है। बरगद के पेड़ की जड़ में ब्रह्मा जी का वास होता है। बरगद के पेड़ की छाल में भगवान विष्णु जी का वास होता है। बरगद के पेड़ के तनों में भगवान शिव जी का वास होता है। शास्त्रों में बरगद के पेड़ को मंगल ग्रह का कारक माना गया है। अगर आपकी कुंडली में मंगल दोष है तो आपको बरगद के पेड़ की परिक्रमा अवश्य करनी चाहिए। उम्मीद करती हूँ कि आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.